एक ही परिवार को बार बार टारगेट किया जा रहा है। जिस स्वतंत्र एजेंसी नहीं रह गई या न लोगों को अब विश्वास और भरोसा रह गया, ये पॉकेट की एजेंसी बन गए हैं। और जो मीडिया के लोग दिखा रहे हैं कितना करोड़ कि हजारों बार कितना बार छापा मारा गया, एक एक बार में बाईस बाईस जगह, चौबीस चौबीस जगह छापेमारी की गई, आज तक एक फूटी कौड़ी नहीं मिली। लेकिन आज 2024 में जो चुनाव है तो आज कह रहे हैं 600 करोड़ मिल गया, तो इतना सोना मिल गया, आज तक कुछ मिला क्या? कुछ नहीं मिला। ये चुनावी जो है, इन्होंने जो वादा किया था जनता से कि दो करोड़ युवाओं को हम काम देंगे, किसान को लागत मूल्य का दो गुना देंगे, पच्चीस लाख दे दूं, पच्चीस हजार करोड़ दे दूं, कि सवा चलो पचास दे दूं, कि अस्सी दे दूं, चलो सवा सौ करोड़ दे दिया, आ दिया कुछ नहीं। तो बिहार में कौन मुंह दिखाने के लिए आएंगे? बीजेपी अपने आप को वॉशिंग मशीन समझती है। आप हाथ मिला लीजिए, इस पार से जाइए उस पार धुल के निकल जाता है, राजा हरिश्चंद्र बन जाइएगा।
कैसे बीजेपी को टक्कर दीजिएगा? उसके पास पूरा तंत्र है।
सुनिए ना, कितना भी बड़ा तंत्र है, न कोई रहा है न कोई रहेगा। ये लोकतंत्र सबसे बड़ा लोकतंत्र है और जनता सर्वोपरि है।
पूरे देश में राजद के 24 ठिकानों पे जिस प्रकार से छापा पड़ा और लगातार मीडिया में सूत्रों के हवाले से खबरें चलाई जा रही थी कि लगभग करोड़ों रुपये मिले हैं, दो केजी सोना मिला है। हालांकि तेजस्वी यादव ने जिस प्रकार से जवाब दिया, ठेंगा मिला उन्होंने बताया है। आखिर जो मीडिया का परपंच है, लगातार सूत्रों के हवाले से सरकार को डिफेम करने का प्रयास चल रहा है, उस पर भी हम सवाल करेंगे। और साथ में सीबीआई और ईडी को बिहार में बैन करने की या फिर बिहार में इन करने से पहले परमिशन लेने के लिए कानून बनाने की मांग भी RJD के कद्दावर विधायक भाई वीरेंद्र कर रहे हैं। इसी बात पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ महिला विंग के अध्यक्ष RJD URMILA THAKUR जी हैं। मैम, लगातार जिस प्रकार से ईडी सीबीआई का छापा पड़ रहा है और आप लोग बोल रहे हैं कि परमिशन लेके अंदर आओ बंगाल के तर्ज पे, ऐसा क्यों? क्यों क्या स्वतंत्र एजेंसी है वो, आ, उसको आप लोग क्यों बैन करने की बात कर रहे हैं?
देखिए, इसलिए बैन करने की बात कर रहे हैं कि पूरे देश दुनिया के लोग आज जान रहे हैं कि एक ही परिवार को बार बार टारगेट किया जा रहा है। जिस केस को जो है डिस्पोजल कर दिया जाता है, जिस केस को बंद कर दिया गया सीबीआई के द्वारा 2004 में 9 में बंद कर दिया गया, उसको बाईस बाईस साल पुराना केस को जो है खोल करके जो है फिर से उसको चालू किया जा रहा है। तो मैं ये कहना चाहती हूँ, जिसको बेल हो गया, सजा मुक्त हो गया, उसको फिर से आप सजा दे दीजिए, इसलिए कि आपकी सरकार है, मनमानी कर रहे हैं। तो सीबीआई हो, ईडी हो या इनकम टैक्स वाले जो छापेमारी कर रहे हैं, इन लोगों को जो है कोई अब स्वतंत्र एजेंसी नहीं रह गई या न लोगों को अब विश्वास और भरोसा रह गया, ये पॉकेट की एजेंसी बन गए हैं। और जो मीडिया के लोग दिखा रहे हैं कितना करोड़ कि हजारों बार कितना बार छापा मारा गया, एक एक बार में बाईस बाईस जगह, चौबीस चौबीस जगह छापेमारी की गई, आज तक एक फूटी कौड़ी नहीं मिली। लेकिन आज 2024 में जो चुनाव है तो आज कह रहे हैं 600 करोड़ मिल गया, तो इतना सोना मिल गया, आज तक कुछ मिला क्या? कुछ नहीं मिला।
ये चुनावी जो है, इन्होंने जो वादा किया था जनता से कि दो करोड़ युवाओं को हम काम देंगे, किसान को लागत मूल्य का दो गुना देंगे, उसके बाद कहे थे make in India, digital India, छप्पन इंच का छाती दिखाए थे। ये सारे चीज़ों पर जो है, जितना आप देख रहे थे कि पब्लिक सेक्टर था, सबको प्राइवेट सेक्टर में तब्दील करने का काम किया, लोगों को जो इन्होंने ठगने का काम किया, तो इनके पास तो वोट मांगने का है नहीं कि पच्चीस लाख दे दूं, पच्चीस हज़ार करोड़ दे दूं, कि सवा चलो पचास दे दूं, कि अस्सी दे दूं, चलो सवा सौ करोड़ दे दिया, और दिया कुछ नहीं। तो बिहार में कौन मुंह दिखाने के लिए आएंगे? उनको तो आना होगा तो हमारे राष्ट्रीय जनता दल के साथ ही उनको पहलवानी करनी पड़ेगी। तो ये सोचते हैं कि इस तरह का अफवाह फैला दें ताकि इन पर कोई बात पर भरोसा लोग करने के लिए नहीं जा रही है और कोई लोग इनके साथ जो है इन बातों से इनका इतना साख जो बचा खुचा भी साख था वो भी खत्म हो गया पब्लिक के नज़र में। किस
एक सवाल रहेगा मैम, जिस प्रकार से पहले जब नेताओं के ऊपर छापे इनकम इनकम टैक्स सीबीआई या फिर ईडी करती थी, जनता के नज़र में नेता का चेहरा धूमिल होता था, डिफेम होते थे वो वो लोग, लेकिन अब परसेप्शन चेंज हो रहा है। जैसे सोशल मीडिया है, लगातार सच्चाई सामने आ रही है। जिस नेता पे छापा होता है वो नेता उतना ही ईमानदार बन के उभरता है। इस परसेप्शन पे आप क्या कहेंगे?
देखिए, छापा किस पे पड़ता है, आप उसको देखिएगा, कोई बीजेपी वाले के यहाँ देखें छापा पड़ते हुए? बीजेपी अपने आप को वॉशिंग मशीन समझती है। आप हाथ मिला लीजिए, इस पार से जाइए उस पार धुल के निकल जाता है, राजा हरिश्चंद्र बन जाइएगा। छापेमारी इसलिए लोग समझ गया, जनता समझ गई है। इस पर तो एकदम जो मांग किए हैं भाई वीरेंद्र जी कि बंगाल के तरह इसको बैंड होना चाहिए और बिहार में घुसने से पहले बिहार सरकार से परमिशन लेनी चाहिए। इसको तो कानून बना करके बैंड, निश्चित रूप से बैंड होना चाहिए। और हम भी मांग करते हैं एक महिला अध्यक्ष होने के नाते कि जो है सीबीआई हो, ईडी हो, बिहार में जब भी इन करे तो इनको बैंड। ये देश के किसी भी व्यक्ति को देखे हैं कि बीजेपी वाला लोग निकला है, सब कहेगा कि ये जो है गुरु गुरुग्राम में बहुत बड़ा मॉल जो है तेजस्वी यादव का है, बिहार के उप मुख्यमंत्री का, और निकल जाता है बीजेपी का। तो इस तरह का अफवाह से लोग तंग आ गया है। लोग अब सुनना नहीं चाहता है, नाम नहीं सुनना चाहता है सीबीआई का और ये ईडी का। सब जानता है कि जब मन होता है ये लोग को तब हुलका देता है।
तो बीजेपी से आप लोग मिल जाइए, सब जितना व्हाइट वॉश आप भी हो जाइएगा।
बंद नहीं, मेरे आदरणीय नेता राष्ट्रीय अध्यक्ष जी न झुके हैं न झुकेंगे। वो बोल दिए हैं कि हमको फांसी पर भी चढ़ा देगा, हजारों माने जितना उनका उम्र है ना आजीवन भी कारावास में रखेगा, लेकिन मेरे नेता न घुटना टेके हैं सामंतवादियों के सामने, गरीब गुरबा को कुचलने वालों के सामने, और न वो घुटना टेकेंगे, न टेके हैं न टेकेंगे। और हमारे आदरणीय जो नेता हैं बिहार के भविष्य, बिहार के जो उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जी, वो भी जो है इनके आगे घुटना टेकने वाले नहीं है। इनको जितनी साजिश करनी होगी सारी फर्जी का फर्जी साजिश है और कुछ।
एक सवाल रहेगा मैम, बीजेपी के पास सीबीआई है, इनकम है, इनकम टैक्स है, ईडी है और साथ में मीडिया भी है। चूँकि मीडिया की सहमति, वैचारिक सहमति बीजेपी के साथ होती है, आपके धूमि आप, आपके छवि को धूमिल करने का प्रयास लगातार मीडिया का होता है, तो आपको इन सब के साथ मीडिया से भी लड़ना होगा। उसके पास मंदिर का यूएसपी है, वह हिंदू मुस्लिम में मुसलमानों को टाइट रखती है, आपके पास क्या है?
मेरे पास मेरे पास जनता है। कहा ना, एक फिल्म देखे होंगे तो कहा मेरे पास गाड़ी है, घोड़ा है, बंगला है, तुम्हारे पास क्या है? तो बेटा छोटा भाई ने जवाब दिया, तुम्हारे पास गाड़ी घोड़ा बंगला है, लेकिन मेरे पास माँ है। ये तो माँ को भी दरकिनार करते हैं, जय श्री राम बोलते हैं, सीता बोलबे नहीं करते हैं। आधी आबादी को भी अपमानित करते हैं, स्नो पाउडर, लिपस्टिक, बिंदी, काजल सब पर जीएसटी लगा के महिला को जो है भारत माता को ही बेसिंगार करने का काम का विधवा बनाने का, जैसे अपने हैं वैसी जसोदा बेन को इनको सब कुछ देना पड़ता तब ना। तो इसलिए जो है ये जो बोलते हैं या करते हैं, इनके करनी और करनी में बहुत बड़ा फर्क है।
तेजस्वी यादव जी का भी ट्वीट है कि आपके पास छल बल है, धन बल है और मेरे पास जनबल है।
हाँ एकदम है। धन बल को हम लोग जनबल से खत्म करेंगे। सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, जनता
चुनाव इतना मैं महंगा हो गया है, कैसे बीजेपी को टक्कर दीजिएगा? उसके पास पूरा तंत्र है।
दे सुनिए ना, कितना भी बड़ा तंत्र है, न कोई रहा है न कोई रहेगा। ये लोकतंत्र सबसे बड़ा लोकतंत्र है और जनता सर्वोपरि है। आदरणीय आप देखिए, जिस उम्र में आदरणीय हमारे नेता का जो है किडनी बदली गई, जनता मालिक सब लोग दुआ कर रहे थे हाथ जोड़ के, मंदिर मस्जिद सारे जगह, गिरजाघर सारे जगह लोग पूरे देश दुनिया के कि इनका सफल हो जाए, और जनता मालिक के आशीर्वाद से सफल हुआ उनका ऑपरेशन। उसी तरह से सब लोग आज दुआ कर रहे हैं कि तेजस्वी जी को नी अपराध को, जो हमारी राजश्री हैं, जो एकदम प्रेग्नेंट अवस्था में थी, उनको भी टॉर्चर किया, जिनको इस केस से कोई लेना देना, सब लोग को समझ में आ गया कि लालू परिवार को टॉर्चर किया जाए, सिर्फ एक परिवार को। इसलिए जो है जनता जनार्दन का जन सैलाब तेजस्वी जी के साथ है, इसलिए उस बाढ़ में भी टिकने वाले नहीं है। न बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिए, न विशेष पैकेज दिए, न दो करोड़ युवा को नौकरी दिए, किसान देखिए, और न तो जो है ये नौकरी और ये सब देने की तो दूर की बात है, इनके नाक के नीचे से ऐसा चौकीदार, अगर इतना ही बड़ा इनको छापेमारी का दावा है तो विजय माल्या कैसे चला गया, मेहर अली चौकसी कैसे चला गया, ललित मोदी कैसे चला गया, नीरव मोदी कैसे चला गया, करोड़ों करोड़ रुपया लेकर। आज देखिए ना अडानी का जो लेकर भागा सब तो नहीं, तो किस तरह से देखिए इनका फजीहत हो रहा है अडानी को लेकर के।
वो सब हरिश्चंद्र है, हरिश्चंद्र।
तो इसलिए ये बेशरम हो चुके हैं और जनता इनकी सारी बात को समझ गई है। कितना भी महंगाई हो, कितनी भी अगर मान लीजिए कि इनके पास धन बल हो, उपयोग करेंगे, बिरला टाटा डालमिया बजाज गोयनका, अडानी, अंबानी का, अगर इन्हीं का राज होता, जनता का राज नहीं होता, तो आज वही जो है अडानी अंबानी पूरा पार्लियामेंट खरीद लिया रहता। लेकिन जनता जनार्दन का वोट आदरणीय हमारे जो बाबा भीमराव अंबेडकर थे, उन्होंने अपने कलम से ऑपरेशन कर दिए। जनता मालिक के वोट से ही कोई राजा बनेगा, इसलिए जनता मालिक के हाथ में तेजस्वी जी जनता के कृपा पे हैं और तेजस्वी जी को जनता का आशीर्वाद है और रहेगा।
मैम एक सवाल एक सवाल है, उसके वो राष्ट्रभक्त पार्टी कहलाती है, राष्ट्रवाद पर खेल करती है, जब चुनाव आएगा सबको हिंदू बना ले जाएंगे वो, तो क्या लगता है कि उसका काट क्या जातीय जनगणना है?
एक चीज अच्छा,
जातीय जनगणना से क्या फर्क पड़ जाएगा?
एकदम बिल्कुल जाति जनगणना में पता चल जाएगा जिसकी जितनी जो है भागीदारी उसकी उतनी हिस्सेदारी।
हिस्सेदारी, हम्म,
तो ये तो हमारे कहते थे ना लैलिन, जो बिहार के लैलिन कहलाते थे बाबू जग जगदेव बाबू, कि सौ में नब्बे शोषित है, नब्बे भाग हमारा है, दस का नब्बे पर राज नहीं चलेगा, नहीं चलेगा।
जगदेव बाबू, हम्म,
तो इनको पता चल जाएगा कैसे राज चलता है। जब आ जाएगा जनगणना का, जातिगत जनगणना, तो पता चल जाएगा कि इनके कितने वोट हैं और किस तरह से अफवाह फैल। और हिंदू की जहाँ तक बात हुई तो किस हिंदू की आप बात करते हैं? उस हिंदू की बात करते हैं जिनको मंदिर में जाने के बाद मुख्यमंत्री थे ना हमारे जीतन राम मांझी जी, गए थे ना मधुबनी में, मंदिर से निकलने के बाद गंगा जल से मंदिर को धोया जाता है कि अछूत। किस हिंदू की बात करते हैं? किसी को आप डोम कहते हैं, किसी को हलखोर कहते हैं, किसी से छुआछूत मानते हैं। किस हिंदू की बात? क्या वह हिंदू नहीं है? किस हिंदू की आप बात करते हैं? ये जो है गंगा जमुना तहजीब ही जो है ये हमारी शोभा है, सुंदरता है। और अनेक राज्य का अनेक भाषा भाषी रंग रूप ड्रेस के बाद भी जो है ये एक भारत है। तो इसलिए इनके राग अलापने से भारत भक्त, ये कितने बड़े भक्त हैं कि देश के राष्ट्रपिता को यही संगी नाथूराम गोडसे ने गोली मारने का काम किया। ये कब भक्त रहे हैं? या अभी तक इनके नागपुर में जो है राष्ट्रीय झंडा नहीं, भगवा झंडा फहर रहा है, राष्ट्रभक्त का जो है खिताब बांटते हैं। इसलिए इनके राष्ट्रभक्ति से देश नहीं चलेगा। इनके
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद मैम, आपने वक्त निकाला। और सवाल वही है, विपक्ष के पास, विपक्ष के पास क्या यूएसपी है? बीजेपी के पास सीबीआई है, ईडी है, इनकम टैक्स है, विपक्ष को नेस्तानाबूद करने के सारे यंत्र हैं, धनबल है, मीडिया उसके साथ है। सवाल वही है, विपक्ष के पास इसका क्या काट है? मीडिया सबसे तो मोदी जी से तो विपक्ष लड़ लेगी, लेकिन मीडिया से लड़ने का क्या व्यवस्था है, क्या उपाय है, यह समय ही बताएगा।
इस पर बोल नहीं पाए मीडिया।
मीडिया लगातार जिस प्रकार से S C, S T, O B C, minority के सरकार जहां होती है उसको डिफेम करने का काम करती है, क्योंकि उसकी वैचारिक सहमति है बीजेपी के साथ में। तो आपके पास कोई ऑप्शन है मीडिया से लड़ने के लिए?
अच्छा, एक चीज़ आप कहिए, जब महाभारत का युद्ध आप भी सुने होंगे, महाभारत के युद्ध में आप युद्ध से पहले आप देखिए कौरव और पांडव, हिस्सा तो उस राज में पांडव का भी था, लेकिन द्रोणाचार्य जो गुरु थे, जो आप देखिए कृपाचार्य थे, बड़े बड़े विद्वान भीष्म पिता में थे, सब उधर से ही थे, लेकिन जीत हुई नहीं हुई, चूँकि वह सत्य पर थे। दूसरे के हिस्सा कहा ले लो पूरा हिंदुस्तान, दे दो इसको पाँच ग्राम, गांव मांगा पाँच, आ वो भी नहीं कहा सुई के नख के बराबर नहीं देंगे लड़ाई। ये पांच मिल करके पूरा हस्ती, पूरा कृष्ण का जितना था सेना सब ले लिया गया, लेकिन वो उसकी हार इसलिए हुई कि वो असत्य पर था। और मोदी मीडिया भी वही वही है, वह सत्य का साथ दे रहे हैं। कभी जो है लोकतंत्र का चौथा खंभा माना जाता था कि निर्भय होके बोलेंगे, बेबाक लिखेंगे, लेकिन आज लिखेंगे तो उनको हटा देगा। पापी पेट का सवाल है, प्रमोशन का सवाल है, तो वो लिखने से नहीं, उनकी आत्मा कबूल कर रही है मीडिया वाले का भी, लेकिन डरते हैं कि पद से चला जाएंगे तो बाल बच्चा का सवाल है, पेट का सवाल है, प्रमोशन, ये सारे सवालों पर वो चुप्पी साथ देते हैं। और अगर वो नहीं लिखेंगे, लिखने पर वो मजबूर हैं वो, इसलिए।
धीरे धीरे ही सही मीडिया के खेल को, चाल चरित्र को जनता और नेता दोनों समझ पा रहे हैं। जिस प्रकार से सवर्णों का कब्जा है मीडिया पे, कॉलेज यूनिवर्सिटी पे, जुडिशियरी पे, ब्यूरोक्रेसी पे, उनकी वैचारिक सहमति जिस प्रकार से बीजेपी के साथ में है, उस खेल को समझना बेहद ज़रूरी है। जितना जल्दी नेता और जनता इस खेल को समझ समझने लगेंगे, बिल्कुल चित्र बिल्कुल साफ हो जाएगा। पूरी बातचीत कैसी लगी, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। Ravi Mehta, national Dastak, Patna.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।